Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
मैं सीधा रुख करता हूं आचार्य प्रमोद आपका। बहुत सीधा और बेसिक सवाल मैं पूछता हूं आपसे, क्या 2019 का चुनाव वाकई धर्म युद्ध होगा?
देखिए अमीश देवगन जी, जो सनातन धर्म है, हिंदुत्व है, ये बहुत ही विराट और विशालता का नाम है। दया का नाम, करुणा का नाम, क्षमा का नाम, उदारता का नाम हिंदुत्व है। लेकिन इस धर्म को जिस कदर इसका दुरुपयोग पिछले कुछ सालों से भारतीय जनता पार्टी और उनके समर्थक लोगों ने किया है, उससे ये सवाल खड़ा हो गया है।
ये बड़ा गंभीर आरोप लगा रहे हैं आप कि bjp ने धर्म का दुरुपयोग किया है।
भगवान भगवान राम करेक्ट, मैं उसको मैं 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 जो कह रहा हूं वो प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, जब सबूत सामने है।
किस बिना के ऊपर आप बोल रहे हैं और rahul gandhi सदुपयोग कर रहे हैं? जी। जी जी।
पिछले कुछ सालों में भगवान राम की यात्रा निकालने से किसे क्या आपत्ति हो सकती है? कण कण में भगवान राम, राम आस्था का केंद्र है, राम श्रद्धा है हमारी।
जी।
लेकिन अभी कल महादेव का अभिषेक किया मुख्तार अब्बास नकवी ने, मैं स्वागत करता हूं, समर्थन करता हूं, उनका स्वागत करता हूं। लेकिन दिखावा करने के लिए मन में कुछ और हो, करना कुछ और चाहते हो, धर्म का दुरुपयोग, संतों का दुरुपयोग। मैं पूछना चाहता हूं, जब प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, भारत के सशक्त प्रधानमंत्री narendra modi हैं, तो ये तमाम ड्रामे करने की जरूरत क्या है? राम मंदिर आज तक क्यों नहीं बनाया? चार साल से राम मंदिर क्यों नहीं बनाया? दूसरा सवाल है, 2019 का जो चुनाव आ रहा है, भारतीय जनता पार्टी ये जानती है कि ये पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से फेल हो चुके हैं, फेल हो चुके हैं।
जी। पर अभी तो नहीं, भारतीय जनता पार्टी तो शुरू से ही मंदिर जाती थी, शुरू से ही मंदिर की बात करती थी।
सुनिए, सवाल मंदिर जाने का नहीं है अमीश देवगन, rahul gandhi, सवाल मंदिर जाने का नहीं है, सवाल है कि मंदिर के नाम पे राजनीति का, सवाल है धर्म के नाम पे राजनीतिकरण का।
rahul gandhi नए नए बने हैं ना, उस पर आप क्यों नहीं कहते? जी। नहीं, पर आप उस पर ओके सुधांशु त्रिवेदी जी।
भारतीय जनता पार्टी ये जानती है कि चार साल के शासनकाल में ये रोजगार के पॉइंट ऑफ व्यू पे फेल हो चुके हैं, तरक्की के पॉइंट ऑफ व्यू पे फेल हो चुके हैं, तो एक धर्म ही सहारा है और धर्म के नाम लेकर के ही इनकी नैया पार हो सकती है, ये जानते हैं।
ठीक है, अच्छा। ठीक है, जवाब okay okay doctor Trivedi,
इसीलिए तमाम तरह तरह की यात्राएं अब शुरू होंगी और धर्म का विशुद्ध रूप से राजनीतिकरण हुआ है और होगा, होगा।
doctor Sudhanshu Trivedi respond. Doctor Sudhanshu Trivedi, blatant attack on you and your party by Acharya Pramod Krishnam कि आप धर्म का इस्तेमाल नहीं कर रहे,
देखिए, आचार्य प्रमोद कृष्णम अपने ही बयान में एक विरोधाभास पे आ गए।
धर्म को खराब कर रहे हैं।
धर्म की बात चल रही थी, फिर वो विकास वाले मुद्दे पे आ गए। वो विषय तो अपनी जगह है और उसको तो अलग ढंग से एक्सप्लेन भी किया जा सकता है। मैं ये कहना चाहूंगा कि धर्म के दुरुपयोग की बात है, हमार, हमारे लिए ये कहते हैं, आपकी लाइन तो एकदम स्पष्ट है, congress की लाइन। उन्नीस सौ छाछठ में गो हत्या आंदोलन में संतों पे गोली चलवाई, उन्नीस सौ नब्बे में कारसेवकों पे गोली चलवाई और गोली चलाने वाले मुलायम सिंह को समर्थन देके बचाया, और दो हज़ार सात में हलफनामा देके सर्वोच्च न्यायालय में कहा कि राम तो थे ही नहीं, वो तो काल्पनिक थे। हमें कोई आपत्ति नहीं है। इसके बाद भी यदि rahul gandhi का हृदय परिवर्तन हुआ है, वो मंदिर मंदिर जाएं, कोई बात नहीं। उन्होंने कहा मेरी व्यक्तिगत श्रद्धा का विषय है, जाइए।
परंतु वो व्यक्तिगत श्रद्धा गुजरात के चुनाव के दौरान तो दिखाई पड़ी, परंतु जिस दिन वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बने उस दिन तो हमने कहीं टीवी चैनल पर नहीं देखा कि वो मंदिर गए। क्या इसलिए कि चुनाव खत्म हो गए थे? अरे व्यक्तिगत श्रद्धा थी तो आपको जीवन का सबसे बड़ा पद मिला है, ईश्वर ने सबसे बड़ा दायित्व दिया और उस समय तो ईश्वर का आशीर्वाद देने जाना चाहिए। इससे बहुत स्पष्ट है कि कौन दिखावा करता है और कौन यथार्थ की राजनीति करता है।
जवाब।
और मैं आचार्य जी से एक और बात पूरी विनम्रता से कहूंगा, हिंदू धर्म में उदारता, दया, सहिष्णुता की पराकाष्ठा है, परंतु उसी के साथ साथ हमारा कोई भी एक, एक भी देवी देवता ऐसा नहीं है जिसके हाथ में कम से कम एक भी शस्त्र ना हो। एक ना एक शस्त्र जरूर है, क्योंकि इस प्रकृति में सब नहीं है श्रेष्ठ मानव, व्यक्ति भी है, राष्ट्र भी है, जो प्रकृति के घोर दानव। तो शठे शाट्यम समाचरित के लिए भी हमारे शक्ति की आवश्यकता भी है।
जवाब जवाब आचार्य।
डॉक्टर सुधांशु जी, मैं सच बताऊं कि मैं आपका बड़ा सम्मान करता हूं, लेकिन पहली बार मुझे अफसोस हो रहा है इस बात को सुनते हुए कि आपने ये शस्त्र देवताओं के हाथ में उसकी उपमा और उसकी जो उपाधि, उसका जो उदाहरण दिया है, वो क्यों दिया है? क्या आप शस्त्र भारत के अंदर या भारत के जनमानस में ये दिखाना चाहते हैं कि हम शक्ति की पूजा कराना चाहते हैं? क्या लोकतंत्र के अंदर आपको आपको भगवान ने शक्ति दी है, लोकतंत्र ने आपको ताकत दी है, तो क्या उससे आप डराना चाहते हैं? मैं कहना चाहता हूं कि सनातन धर्म आज तक उदारता का प्रतीक था, लेकिन पहले ये दस सालों के अंदर सनातन धर्म पर उंगली उठ रही है। इस्लाम के ऊपर जो उंगली उठी पूरी दुनिया में, इसलिए उठी कि वो कट्टरता के रूप में जानना शुरू हो गया। नहीं, इस्लाम जब तक मोहब्बत का मजहब था तो किसी ने उसके ऊपर उंगली नहीं उठाई। जब धर्म कट्टरता की तरफ चलता है डॉक्टर साहब, तो उस पर उंगली उठती है।
पर सनातन धर्म पर तो जी जी जी
आज हिंदू धर्म, आज वो हिंदू धर्म, आज भगवान राम, भगवान राम को मैं जब से होश संभाला है, गली मोहल्ले निकलते थे, हर धर्म का आदमी राम राम करता था, लेकिन राम राजनीतिकरण, राम का राजनीतिकरण करने से आज नौबत यह आ गई है सुधांशु जी कि राम केवल हिंदुओं के तक सीमित हो गए।
ठीक है, ठीक है, ओके।